हलो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको Best Stories Geyser in India के बारे में बताऊंगा और मैं आपको इनके Price, Specification, Feature, Warranty और Buying Guide के बारे में भी बताऊंगा तो वीडियो काफी informative होने वाली है वीडियो को पूरा अंद तक देखें और मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि ये सारे प्रोडक्ट्स जो मैं इस वीडियो में बताऊंगा सबके सब 2021 में लॉंच हुए हैं यानि की नए हैं और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए स्टोरेज गीजर खरीदने से पहले रिक्वाइड कैपेसिटी और साइज जरूर फिगर आउट कर लें क्योंकि अगर आप ओर साइज गीजर खरीद लेते हैं तो पानी ज्यादा गर्म होगा और इलेक्रिसिटी कंजम्शन भी ज्यादा होगा दो से तीन मिम्बर्स अगर बाल्टी के पानी से नहाते हैं तो दस से पंदरा लीटर का गीजर सफिसियंट रहेगा और अगर सावर से नहाते हैं तो पचीस लीटर का गीजर सफिसियंट रहेगा क्योंकि energy efficient geyser आपके मंथली electricity बिलको कम करेगा high star rating वाले geyser शुरू में आपको थोड़ा महंगे मिलेंगे पर longer time period के लिए ये आपके बहुत सारे money बचाएंगे geyser खरीते समय उसकी warranty जरूर चेक करें उसके heating element और inner tank पर warranty चेक करना ना भूले एक efficient geyser में ये सारे feature होने चाहिए इसमें automatic thermal cutout लगा होना चाहिए और adjustable thermostat setting होनी चाहिए और pressure release करने के लिए safety wall लगा होना चाहिए और इसके heating element glass coated होने चाहिए और इसमें rust proof outer body होनी चाहिए automatic thermal cutout geyser को switch up करके electricity बचाता है और geyser को जलने से बचाता है safety wall को इस तरह से design किया जाता है कि यह pressure limit ज़्यादा होने पर water को discharge कर देता है और automatically pressure relieve कर देता है geyser में heating element, water tank और thermostat ये तीन component बहुत जरूरी होते हैं इसलिए आपको अच्छे heating element, water tank material और thermostat वाले geyser खरीदने चाहिए बहुत ज़्यादा hard या soft पानी geyser के tank और heating element को affect करता है glass line coated incola और copper के heating element अच्छे होते हैं और scaling से बचाते हैं geyser का tank hot water को store करता है और इसलिए geyser के tank को strong होना चाहिए और corrosion resistant होना चाहिए और thermostat geyser के अंदर पानी के temperature को limit के according maintain रखता है मैं जितने storage geyser के बारे मैं बता रहा हूँ ये सबके सब नए model हैं 2021 में ही उपलब्ध हुए हैं और इनके best buy links मैंने नीचे description में mention कर दिया है आप वहाँ पर जाकर इनकी details को चेक करके इनको purchase कर सकते हैं आईए देखते हैं कि best storage geyser इन इंडिया कौन-कौन से हैं नमबर पांच पर बजाज new सकती new storage geyser आता है ये 4 star energy rating वाला geyser है और यह 10 liter, 15 liter और 25 liter की capacity में all level है इसको corrosion और rusting से बचाने के लिए इसमें titanium armate technology का यूज किया गया है और इसमें copper heating element मिलता है और swirl flow technology का यूज किया गया है जो 20% ज़्यादा गर्म पानी देता है ये 8 बार तक का pressure withstand कर सकता है यानि कि high rise building के लिए suitable है या titanium glass lined enamel coated mild steel tank और weld freeze joint in outer metal body के साथ आता है इसमें temperature control knob और 2 LED indicators लगे हुए हैं और इसमें magnesium anode मिलता है और adjustable thermostat मिलता है और child safety के लिए इसका cut off temperature 50 degrees है इस पर आपको 1 year on product, 2 year on heating element, 5 year on inner tank warranty मिल जाती है 10 liter वाला आपको लगभग 56 रुपए, 15 liter वाला लगभग 69 रुपए और 25 liter वाला लगभग 7,000 रुपए में मिल जाएगा ये काफी सस्ता और अच्छा गीजर है पर बजाज की तरब से इसमें आपको free installation service नहीं मिलती है नमबर चार पर हैवेल स्ट्रोई का storage गीजर आता है या 4 star energy rating वाला गीजर है और या 10 liter, 15 liter और 25 liter की capacity में आता है longer life के लिए इसमें IPX4 water protection मिलता है और इसमें adjustable knob मिलता है जिसमें 25 degree C से 75 degree C तक temperature set किया जा सकता है या 8 bar तक का pressure with stand कर सकता है यानि की high rise building के लिए suitable है इसमें incola glass coated heating element मिलता है जो की superior heating performance परफॉर्मेंस प्रोवाइट करता है टैंक को corrosion से बचाने के लिए stainless steel core के साथ anode rod लगा हुआ है इसके steel tank पर single weld design के साथ ferro glass की coating की गई है जो इसे corrosion के against high resistance और durability प्रोवाइट करता है फास्टेर heating और optimized energy saving के लिए इसमें workflow technology का यूज किया गया है इसके metal body पर plasto sealed outer coating की गई है जो इसके metal surface को durability प्रोवाइट करता है इस पर आपको 2 year की comprehensive warranty, 4 year on heating element, 7 year on inner tank warranty मिल जाती है 10 liter वाला model आपको लगबग 6900 रुपए, 15 liter वाला आपको लगबग 7650 रुपए और 25 liter वाला लगबग 9000 रुपए में मिल जाएगा मैं आपको बताना चाहूँगा कि copper की heat transfer की ability काफी अच्छी होती है पर इंको लाए better durability प्रोवाइट करता है नमबर 3 पर हिंद वेयर Atlantic Exceed Storage Water Gieser आता है या 5 star energy rating वाला गीजर है और या 6 liter, 10 liter, 15 liter और 25 liter की capacity में आता है ये 0.80 MPa यानी की 8 बार तक का pressure withstand कर सकता है यानी की high rise building के लिए suitable है corrosion से सुरच्छा और high durability के लिए इसमें glass line tank का use किया गया है इसमें high thermostat मिलता है जो की effective heating और energy saving feature प्रोवाइट करता है और इसमें protection against water splashes, auto cut off और safety valve जैसे safety features मिल जाते हैं corrosion से बचाओ और durability के लिए इसकी body superior material से बनाई गई है long lasting performance और effective heating के लिए इसमें copper heating element का use किया गया है इस पर आपको 2 year की comprehensive warranty, 2 year on heating element, 5 year on tank warranty मिल जाती है 6 liter वाला आपको लगबग 5,050 रुपए, 10 liter वाला 5,700 रुपए, 15 liter वाला लगबग 6,100 रुपए और 25 liter वाला लगबग 7,000 रुपए में मिल जाएगा ये सारे geezers जिनके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ नंबर दो पर उसा मिश्टी प्रो स्टोरेज गीजर आता है या 5 star energy rating वाला गीजर है और या 10 liter, 15 liter और 25 liter की capacity में आता है या 8 बार तक का pressure withstand कर सकता है यानि की high rise building और pressure pump के लिए suitable है और इसमें efficient और silent heating के लिए copper heating element लगा हुआ है faster heating और maximum energy saving के लिए world flow technology का use किया गया है इसमें magnesium anode लगा हुआ है जो heating element की life hard water में भी बनाए रखता है और rust और corrosion से बचाता है heating element को बचाने और inner tank की longer life के लिए इसमें glass line coating की गई है इसके inlet outlet pipe को rust से बचाने के लिए इन पर liquid enamel की coating की गई है इस पर आपको 2 year on product, 3 year on heating element, 7 year on tank warranty मिलती है 10 liter वाला आपको लगभग 7800 रुपए, 15 liter वाला लगभग 8600 रुपए और 25 liter वाला लगभग 9900 रुपए में मिल जाएगा यह थोड़ा सा overpriced है पर यह एक बहुत ही अच्चा product है और इसमें आपको copper heating element और whirl flow technology भी मिलती है नमबर वन पर V-guard victo storage geyser आता है यह 5 star energy rating वाला geyser है और यह 6 liter, 15 liter और 25 liter की capacity में आता है इसमें maximum heat retention के लिए extra thick and high density PUF insulation किया गया है इसमें inner tank पर enamel glass line coating की गई है और यह incola 800 heating element के साथ आता है और इसमें magnesium anode लगा हुआ है इसमें thermostat and thermal cutout mechanism मिलता है जो dual overheat protection प्रोवाइड करता है और इसमें 5 in 1 multifunction safety valve लगा हुआ है जो excessive pressure build up, vacuum formation and reverse water flow से बचाता है इसमें multilayer protection against corrosion and scaling मिलता है जो इसे hard water के लिए suitable बनाता है और इसमें single weld line tank मिलता है जो की tank leakage को 6-6% कम करता है और इसमें temperature control knob मिलता है जिससे temperature को 25-15 degree Celsius तक control किया जा सकता है और LED indicator मिलता है जो की power और heating status को दिखाता है यह tank और external housing के 20 thermal bridge free design के साथ आता है जिससे की इसमें 16% कम thermal loss होता है यह 8 बार तक का pressure withstand कर सकता है और high rise building और pressure pump के लिए suitable है इस पर आपको 2 year on product, 3 year on heating, even 5 year on inner tank warranty मिल जाती है 6 liter वाला model आपको लगभग 5,900 रुपए 15 liter वाला लगभग 6,500 रुपए और 25 liter वाला लगभग 7,300 रुपए में मिल जाएगा यह सारे के सारे features आपको Vigard Divino में भी मिल जाएगा और Vigard Divino इससे थोड़ा सा सस्ता भी है पर Vigard Divino में आपको free installation service नहीं मिलती है और Vigard Victor में आपको free installation service मिलती है इन सारे storage users के links मैंने नीचे description में mention कर दिया आप वहाँ पर जाकर इनकी details को चेक करके इनको purchase कर सकते हैं उमीद करता हूँ कि वीडियो आपको informative लगी होगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like कर दीजे और अगर आपकी कोई भी query है तो आप मुझसे comment करके पूछ सकते हैं मैं उसकी reply जरूर दूँगा और अगर आप मेरे channel पर नए है तो मेरे channel को subscribe करिये और bell icon को तुबाइए latest video notification सबसे पहले पाने के लिए मिलता हूँ आपसे next video में तब तक के लिए बाई बाई टाटा